गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः।
आदरणीय बहनों भाइयों नमस्कार। आध्यात्मिक वेदांग ज्योतिष के ग्रहवाणी चैनल पर मैं पंडित दिनेश नारायण पांडे आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं, आप सभी का स्वागत करता हूं और आप सभी को वर्ष 2021 की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। 2021 का वर्ष आपके लिए सुख और समृद्धि का कारक बने और आपको जीवन में तरक्की मिले, प्रगति हो, बरकत हो।
बहनों भाइयों, इस वीडियो में बताने वाला हूं तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन, इन छह राशियों का जनवरी माह का संक्षिप्त भविष्यफल। बहनों भाइयों, ये भविष्यफल इशारा करता है आगे आने वाले समय के बारे में और आगे आने वाले समय की हम तैयारी कैसे करें इस बात को लेकर के। सबसे पहले बात करता हूं तुला राशि की। तुला राशि को अगर देखा जाए तो इस माह जनवरी महीने में जो आपसी संबंध है, निजी संबंध है, पारस्परिक संबंध है, व्यावसायिक संबंध है, इनका बहुत अच्छा लाभ मिलने वाला है। व्यापारिक स्थिति में सुधार होगा। और एक बात जरूर इस महीने आपको ध्यान रखनी है, बहुत ज्यादा किसी पर भरोसा करना, विश्वास करना ये ठीक नहीं रहेगा। आप अपने भाइयों का, मित्र का, सबका सहयोग आपको मिलेगा और भूमि की खरीद फरोख्त में निवेश कर सकते हैं इस माह, और करना भी चाहिए आपको। म्यूचुअल फंड, शेयर जैसे मार्केट में भी आप अपनी किस्मत आजमा सकते हैं। इस महीने की कुछ तारीखें अच्छी नहीं हैं, 2, 3, 8, 9, 10, 12, 15 और 19, ये तारीखें अच्छी नहीं हैं, तो इन तारीखों पे थोड़ा सा सावधान रहिएगा। वृश्चिक राशि की बात करें तो जनवरी माह की बात, जिंदगी में इस जनवरी माह में कोई नया डिसीजन लीजिए, कोई नया कदम उठाइए जो आपके भविष्य को अच्छी ऊंचाइयां दे सके, आपके व्यक्तित्व में चार चांद लगा सके। ऐसा कोई कदम उठाने का समय ये जनवरी माह आपके लिए है। कारोबार की बात करें तो जो भी प्रयास करेंगे इस जनवरी माह में आप सफल होंगे। पूरा महीना आपके व्यावसायिक व्यस्तता का रहेगा, सामाजिक व्यस्तता का रहेगा और हो सकता है कि कोई ऐसे भी व्यक्ति आपको मिल जाएं जो आपके व्यापार में साझीदार बनना चाहें या आपके व्यापार की वृद्धि में सहयोग कर दें।
लेन देन बड़ा सावधानी से करिएगा। इस महीने लेन देन में सावधानी और सतर्कता की आवश्यकता है। दो, तीन, चार, आठ, नौ, दस, तेरह, पंद्रह, अठारह, उन्नीस, तेईस और छब्बीस, ये तारीखें इस महीने की आपके लिए कम अच्छी हैं। धनु राशि की बात करें जनवरी माह की तो मानसिक खिन्नता की स्थिति बन सकती है कुछ आपके विरोधियों के द्वारा, यानी विरोधियों के कुछ ऐसे कार्य हो सकते हैं जिससे आपका मन दुखी हो जाए। आपके अंदर अगर शारीरिक दर्द की शिकायत पहले कभी रही है तो इस माह वो दर्द आपका बढ़ सकता है। जो हृदय रोगी हैं उनको इस माह बहुत सावधानी की आवश्यकता है। ननिहाल पक्ष से भी कोई अशुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है या कोई ऐसा कार्य करना पड़ सकता है जो आपकी इच्छा के अनुकूल ना हो। इस महीने आपको ये चाहिए कि अपने व्यक्तित्व में थोड़ा सा सुधार लाएं। किसी के, किसी की निंदा या किसी की हंसी ठिठोली मत किया करें, इससे बचना चाहिए और जीवन में विनम्रता लाइए और भविष्य में संघर्ष के लिए अपने आप को तैयार करिए, धैर्य से काम लीजिए। नया वर्ष बहुत संभावनाएं लेकर आ रहा है आपके लिए, इसलिए इसका स्वागत करिएगा। किसी पुराने मित्र से मुलाकात आपको अच्छे लाभ दे सकती है। इस महीने की दो, तीन, चार, आठ, नौ ये तारीखें कुछ कम अच्छी रहेंगी। इन तारीखों में थोड़ा सा सावधान रहिएगा। अब बात करता हूं मकर राशि की। मकर राशि के लिए जनवरी का महीना यही कहता है कि मानसिक खिन्नता से बाहर आइए। हर चीज अपने हिसाब से नहीं होती है, कुछ परमात्मा की मर्जी भी हुआ करती है, तो अपने खिन्नता से बाहर आइए। नए वर्ष का नए ढंग से स्वागत करिए। आवश्यकता से अधिक किसी पर विश्वास मत करिए। रास्ते में वाहन प्रयोग में बहुत सावधानी का इस्तेमाल करिए और अच्छे से तैयारी करिए, अच्छे से तैयारी करिए। अगर आप स्टूडेंट हैं, प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी बहुत अच्छे से करिएगा, क्योंकि जरा सी लापरवाही आपको असफलता दे सकती है। आठ, नौ, तेरह, पंद्रह, उन्नीस, बीस ये तारीखें आपके लिए कम अच्छी रहेंगी।
कुम्भ राशि की बात करें जनवरी माह में, तो अगर आप व्यापारी हैं और साझेदारी का व्यापार है आपको, तो भाई सावधान रहिएगा। साझेदारों के बीच में पारदर्शिता बनाए रखिएगा और नए साल में यह संकल्प भी लीजिएगा कि जो भी कार्य होगा वो पारदर्शिता से होगा। कुछ निर्णय आपको बड़े सख्त तरीके से लेने पड़ सकते हैं। हो सकता है कि व्यापार आदि के सिलसिले में आपको इस महीने यात्राएं ज्यादा करनी पड़ जाएं। और संतान की जहां तक बात है तो संतान की सुविधाओं का ध्यान रखिएगा, उसकी मानसिक अवस्था का भी ध्यान रखिएगा और कुल मिलाकर के सामंजस्यपूर्ण स्थिति में इस महीने आपको व्यतीत करना है। और इस महीने की तारीखें अगर बता दूं तो 5, 9, 16, 18 ये तारीखें कम अच्छी हैं। शनिवार को सुंदरकांड का पाठ जरूर आपको करना चाहिए। मीन राशि की बात करें तो कभी भी इस महीने ये संकल्प करने की जरूरत है, नया वर्ष है तो इसमें क्या करने, क्या करने की जरूरत है कि कोई भी आर्थिक रूप से कोई निर्णय लेना हो तो बहुत सोच विचार करके लेना चाहिए। जीवन को गंभीरता से लेना होगा आपको। आपकी राशि में थोड़ा सा यही कमी है कि जिन मुद्दों पर गंभीरता की आवश्यकता होती है उसमें भी आप कभी-कभी गंभीर नहीं हो पाते हैं। <coughs> बेहतर है कि आर्थिक मामलों में बहुत सावधानी रखें, अन्यथा हानि भी हो जाती है। सतर्क रहिएगा। स्वास्थ्य के संबंध में भी देखा जाए तो स्वस्थ रहने के लिए सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। बाकी नया वर्ष आपके लिए अच्छी संभावनाएं लेकर आ रहा है, चिंता मत करिएगा। इस महीने की तारीखें 3, 8, 9, 13, 19 ये कम अच्छी हैं, तो सावधान रहिएगा। बहनों भाइयों, एक बार आपको पुनः नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। सुखी रहें, समृद्ध रहें और आप जीवन में तरक्की करें, सफलता पाएं। एक बार प्रेम से बोलिए जय माता की।